बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम Non Verbal Intelligence Test की प्रैक्टिस करेंगे और ताकि आपको पता चले कि किस तरह के क्वेश्चन जो हैं आपके पेपर में आते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो क्वेश्चन होता है इज़ टू वाला, ठीक है। आपके पास पहली पिक्चर होगी, उससे दूसरी पिक्चर बनी होगी, सेम आपने इसी तरह से आपने जो है इस पिक्चर से जो है अगली पिक्चर बनानी है। अभी देखें जी, पहली पिक्चर में क्या हुआ है, ठीक है। अगर मैं आपको दिखाऊं तो पहली पिक्चर में सिर्फ ये बॉक्स निकाल लिया गया है, ठीक है, और हमने यहाँ पे ये वाला बॉक्स निकाल लेना है। अभी ये खाना निकाल लेना है और अभी इसमें जो है अंदर फिलिंग कर दी है, इस जगह पे हम भी अंदर फिलिंग कर देंगे तो हमारा जो ऑप्शन है ये टिक मार्क हुआ हुआ है, ठीक है, ये है जी ऑप्शन ए, ठीक हो गया। अगला क्वेश्चन चलते हैं जी। अभी देखें अगला क्वेश्चन होगा जी choose the right option for the non verbal test image. इसमें भी same is to as to वाला, ठीक है, ये सीन है। ये जो इमेज है, ये जो सेंटर में बनी हुई है, ये उल्टी हो जाएगी, सेम ये चीज़ ये उल्टी हो जाएगी। अभी देखें किस वाली पिक्चर में जो है ऑप्शन में ये इमेज रिवर्स है, सिर्फ ऑप्शन बी, तो ये इजीली हमने ये पकड़ लिया, ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। फिर आ, कुछ इस तरह का क्वेश्चन आएगा आपके पास जो है चार तरह की शेप्स होंगी, दो शेप्स बनी हुई होंगी और आपने फिर इन चारों से आगे आ, अपना जो आंसर है वो बनाना है। अभी अगर आप गौर देखें, सिंपल है ये भी, ये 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 दोनों शेप्स आपस में मिक्स हो रही हैं, ये दोनों आपस में मिक्स हो रही हैं, मतलब कि नीचे वाली शेप बाहर आ रही है, ऊपर वाली शेप अंदर आ रही है। सेम इसी तरीके से पहले ये आएगी, इसके अंदर ये वाली शेप आ जाएगी प्लस वाली, उसके बाद इसके अंदर ये वाली आ जाएगी, तो हमारा जो ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अच्छा, फिर ये वाला क्वेश्चन, ठीक है, इसमें आपने कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। इसमें क्या हो रहा है, जो पहली वाली लाइन है और जो लास्ट वाली लाइन है, ये दोनों हो रही हैं रिवर्स, देखें यहाँ पे और यहाँ पे। जो सेंटर वाली लाइंस हैं वो रह रही हैं एक जैसी। आपने भी क्या करना है, सेम ये लाइनें रहेंगी सेम, ठीक है, जिस तरह के इस ऑप्शन में है, इस ऑप्शन में, और ऊपर वाली और सबसे नीचे वाली लाइन जो है ये हो जाएगी रिवर्स, ऑप्शन नंबर डी आपका ठीक हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत सिंपल है। तीन डॉट्स हैं, इनको मिला दिया गया है, उल्टा ट्रायंगल बन गया है, इसको मिला देना है, ठीक है, ट्रायंगल बन जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। अच्छा, फिर से कुछ इस तरह का क्वेश्चन है। अभी यहाँ पे देखें, choose the right option for this non verbal test image. इसमें क्या है कि जितने एरोज़ हैं, देखें यहाँ पे रिवर्स हो गया है, ये नीचे वाला देख सकते हैं आप, यहाँ पे रिवर्स हो गया, मतलब कि तमाम एरोज़ रिवर्स हो गए हैं, ठीक है। सेम इस इमेज का आपने रिवर्स में ढूंढना है आपने नीचे, ठीक है, जो रिवर्स में क्या हो गया, अभी पहला एरो है इसका रिवर्स हो रहा है, सेकंड एरो का रिवर्स हो रहा है, थर्ड एरो का रिवर्स हो रहा है, तो हमारा ऑप्शन आ जाएगा सी, सही है। आगे चलते हैं, अच्छा, अभी ये देखें जी, इसमें क्या जो है क्लू हमें मिल रहा है। इसमें ये मिल रहा है कि जो सबसे लास्ट वाला ब्लॉक है ये ऊपर आ जाएगा, फिर उसके बाद ये वाला उसके बाद में, ये वाला उसके बाद में, ये वाला उसके बाद, और इस तरह रिवर्स से एक तरतीब से अपने ब्लॉकिंग लगा देनी है। अभी ये पिक्चर है, पिक्चर के पिक्सल सही नहीं आ रहे, तो आपको ये वाली जो ब्लॉक्स हैं ये क्लियर नहीं हो रही, ठीक है, वहाँ पे आपको क्लियर पिक्चर आएगी। सेम आपने इस तरीके से करना है, ये वाला ब्लॉक आपने ऊपर लगा देना है जो कि इसमें है, फिर उसके बाद आपने ये वाला ब्लॉक लाना है जाली वाला, ये देखें जाली वाला ब्लॉक है, आपको पिक्चर क्लियर नहीं नज़र आ रही होगी, पिक्चर है ही नहीं क्लियर यहाँ पे, ठीक है, तो वहाँ पे आपके स्क्रीन पे जो है पिक्चर क्लियर होगी। इसमें आपका ऑप्शन जो बन रहा है वो ये बन रहा है, कॉन्सेप्ट इसका पीछे यही है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अच्छा हाँ, ये क्वेश्चन देखें, ये क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग है, ठीक है। इसमें क्या होगा कि आपके पास जो है ऑलरेडी आठ तस्वीरें दी होंगी, नौवीं तस्वीर आपने बनानी होगी। सेम आपने इन दो तस्वीरों से ये तस्वीर बनाई है, इन दोनों से ये वाली बनी है, ठीक है, और आपने क्या करना है, लास्ट वाली पिक्चर को आपने बनाना है। तो अभी देखें लास्ट वाली पिक्चर कैसे बनेगी जी। अच्छा, ये ट्रायंगल है, ये ट्रायंगल है, ठीक है, और जो पिक्चर देखें इन दोनों पिक्चर्स को अगर मिक्स किया जाए ना तो जो डबल लाइनिंग हो रही है वो माइनस कर दें, पीछे रह जाता है एक सेंटर वाली लाइन, देखिए सर्कल जो कि हमारा यहाँ पे आ जाएगा, ठीक हो गया। अच्छा, अगली में देखें दोनों पिक्चर्स को मिक्स करें, हमारा ये बॉक्स ख़त्म हो जाएगा, हमारी ये लाइन ख़त्म हो जाएगी, पीछे रह जाएगा हमारा सिर्फ ये प्लस, ठीक है। अभी इस वाली पिक्चर को और इस वाली पिक्चर को ज़रा मिक्स करें, आपके पास सिर्फ क्रॉस रह जाना चाहिए, ठीक है, जो कि हमारा ऑप्शन है फोर, ठीक हो गया। आगे चलते हैं हमारे। अच्छा जी, आगे अभी पिछले जो कॉन्सेप्ट को देख के हम अगर ये वाला कॉन्सेप्ट इस वाले को सॉल्व आउट करते हैं तो ये इस तरह होगा कि आपके पास जो प्लस मिक्स करें दोनों पिक्चर्स को, ये प्लस है और इसमें भी प्लस है और इसमें ये प्लस रह गया, ठीक है। जो मिक्स करेंगे जो चीज़ रहेगी वो आपने इधर आगे वो वाली शेप रख देनी है। उसमें क्या था, माइनस हो रहा था एक किस्म का, अभी इसमें ये वाली शेप है, ठीक है, ये वाली शेप एंड पे आ गई है और इसमें सेम कोई क्रॉस नहीं है, इसमें क्रॉस ख़त्म हो जाएगा, सिर्फ ये शेप रह जाएगी एंड पे यहाँ पे। अच्छा, अभी देखें कि इस तरह ना चारों तरफ सर्कल आ रहे हैं, तो इस शेप के आपने चारों तरफ सर्कल लाने हैं, तो वो हमारा ऑप्शन ये वाला करेक्ट है, ठीक है। सिंपल सा है, आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आपको जो है कम टाइम लगेगा। अच्छा, अब अब ज़रा इसमें देखें, इसमें क्या हो रहा है, सेम आपने क्या करना है, दोनों इमेजेस को आपने करना है प्लस, इसको और इसको आपस में एक दूसरे के ऊपर रख के देखें, ठीक है, और आपके पास ये इमेज बन जाएगी, सही है। आप क्या करें, आ, इसको और इसको ऊपर रख के देखें। अच्छा, जब आपने ऊपर रख के देखा है तो आपके पास क्या इमेज बन रही है जी, ये जो नीचे वाली लाइन है ना, ये वाली लाइन, ये वाली लाइन आपस में हो रही है प्लस, मतलब कि एक डबल हो रही है, ये डबल लाइन इसने नहीं डाली हुई, पीछे जो रह गई हैं ये वाली लाइन और ये वाली लाइन, ये दोनों यहाँ पे हैं, ठीक है, तो ये आपका ऑप्शन है। अभी जो पहली इमेज में हुआ था ना, देखें यार कोई भी लाइन जो है ना वो डबल नहीं हो रही थी, सारी लाइनें लहदा लहदा थी, इस वजह से जो है हमारा जो तमाम लाइनें आई थी। अभी इसमें क्या करते हैं, देखें कोई लाइन डबल तो नहीं हो रही, नहीं हो रही है, एक लाइन ऊपर है, एक लाइन इधर है, ठीक है, डॉट होगा तो एक लाइन ऊपर आ जाएगी, एक लाइन इधर आ जाएगी, आपका ऑप्शन हो जाएगा वन।
सही है। अच्छा, लास्ट सवाल देखते हैं आज का, ठीक है। थोड़े थोड़े करेंगे अभी इंशाल्लाह, वर्बल नॉन वर्बल की तैयारी जो है थोड़ी थोड़ी करके स्टार्ट करते हैं। अभी ये पहली तीन पिक्चर्स देख लें, सेकंड वाली देख लें, अभी आपने यहाँ पे थर्ड वाली करनी है। करना क्या है आपने, आप ज़रा गौर से देखें इन पिक्चर्स को। अब ये सेकंड वाली पिक्चर है, सेकंड वाली पिक्चर की जो शेप है, ठीक है, ये जो शेप है सेम ये नीचे पड़ी है, इस वाली शेप सेम नीचे पड़ी है और इस वाली की शेप सेम नीचे आप यहाँ पे कर देंगे, ये शेप सेम आ गई। अभी देखें जो फर्स्ट वाली इमेज के ऊपर वाली शेप थी ना वो यहाँ पे हो रही है रिवर्स, फर्स्ट वाली इमेज के ऊपर वाली शेप यहाँ पे हो रही है रिवर्स, फर्स्ट वाली इमेज के ऊपर वाली शेप यहाँ पे हो जाएगी रिवर्स, मतलब कि हमारी कुछ शेप बन जाएगी ये यूँ और फिर ये यूँ, ठीक है। तो अब आपके पास जो आंसर आएगा वो आपका आंसर आएगा ये, ठीक है। तो आ, कोशिश रही है मेरी कि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो, ठीक है। बाकी आपकी प्रैक्टिस जो होगी ना वो आपके जो है टाइम को कम करेगी, जितनी प्रैक्टिस आप करेंगे इस चीज़ की उतना जल्दी आप पेपर जो है सोल्व आउट कर लेंगे। तो इंशाल्लाह अगली वीडियोस भी आ, मैं कोशिश करूँगा अलहदा किस्म के क्वेश्चंस लाऊं, तो तैयारी करें इंशाल्लाह। सब्सक्राइब कर दें चैनल को, मिलते हैं अगली वीडियोस में। अल्लाह हाफिज़।